हलो प्रेंट्स रागत है आपका हमारी चैनल में आज मैं आप लोगों के लिए तोरण का एक ड्यू डिजैन लाई हूँ यह तोरण मैंने यह लूम से कंप्लीट किया बनाकर बहुत ही इजी है अब बनने के बाद यह बहुत ही खुबसूरत डिजाइन है आप इसे जरूर ट्राइट करें यह लूम आपको कहीं भी मार्कित में मिल जाएगा इस तरीके से पहले आप निचे के साइट गिरा लगा दें फिर सीधा लें ऊपर के साइट पिंगर से दबा कर रखें ताकि यह डोर आपका बाहर नहीं लिख ले तर नीचे के साइट मैंने लेफ्ट में लिया है फिर उपर के साथ राइट में ले फिर नीची के साथ लेफ्ट में ले फिर उपर के साथ राइट में ले फिर नीची के साथ लेफ्ट में ले ध्यान रखें नीची के साथ मैंने लेफ्ट में लिया है उपर के साथ राइट में लेना है कि Saag does he crafts इस वीडियों का जिहान से देखें तो आपको यह जरूर समझ में मैं आ जाएगा है मैंने किस तरीके से यह लूम से फ्लावर बनाकर कंप्रीट किया है बहुत ही सिंपल लेयर चालू करूंगी इसी तरीके से आप आठ लेयर बनाकर कंप्रीट कर ले धियान से देख लिए नीची के साट से आपको लेट सेट जाना है अब ऊपर के साट से आपको राइट एंड की तरफ जाना है और ये पिंगर से दबा कर रखेंगे तो ये डूर आपका बाहर नहीं आएगा ये मैंने आर्ट लेयर बना कर कंप्रिट कर दिया है ये मैंने एंड उस डूर तक किया है ये जो मैंने डूर छोड़ा था फिर इस तरीके से सुई आप बीच से नीची के साथ निकाल दे अगर ये आपका होल नहीं दिखता है तो आप इसे सुई से थोड़ा बड़ा कर सकती है इस तरीके से कि कृचा को से आप को नीची के सेट नीकालना है कि यह मैंने डोर निकाल कर सोड दिया है यह जोर को आप कट कर दे 우린 के तो यह मैंने रेट कलर करण लिए इस तरीके से आप पहले गिरा लगा ले ऐसे आपता कट कर दे क्वेट EO कि जीटीके से बार कि साइट सांपने रिना है फिर और दि开ण नीखिए ले प्वेश्ग पें आना है पिरोपर के से आपको राइट जाना है इसी तरीखे से मैंने यह पूल बनाया मैं ये लेयर भी आप 8 लेयर बनाएं इस तरीके से मैंने ये नीची का 8 लेयर बनाया है इसी तरीके से उपर के साइड भी ये रेट कलर का मैंने 8 लेयर बनाकर कम्प्लीट किया है ये मैंने 8 लेयर बनाकर कम्प्लीट कर दिया है फिर बीज से आप ये नीची के साइड रोल निकाल देए अब सुई से इस तरीके से होल बड़ा कर सकती है ये दोनों डोर आप वैसे ही रहने दे ये मैंने वाइट कलर का उल लिया है नीची के सेट से मैंने फिर उपर निकाला है दोनों काटी के 20 से सुई नीची निकालना है ये मैंने वाइट कर पुरा कम्प्रीट कर दिया है काटी से आप इस तरीके से आइस्ता आइस्ता बाहर निकाले ये आप गांट बान दे बचे हुए धागे को काट दे ये दिखिए हमारा फ्लावर बनकर कम्प्लीट हो गया है कितना खुमसोस लग रहा है इसी तरीके से मैंने दज फ्लावर बनाए है ये मैंने दूसरी कलर का फ्लावर बनाया है उसी तरीके से मैंने ये लूम पर बनाया है ये बानने के लिए मैंने रेट कलर का उन लिया है डवल लेयर में और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया तो प्लेज जरूर सब्क्राइब कर दे आप एलेकरन को जरूर प्रेज करें ताकि हर आने वाली लिटिस वीडियो की अपडेट आपको मिलते रहें हमारी इस वीडियो के आप धियान से देखें और ये डिजैन आपको जरूर पसंद आएगा आप एक बार इससे जरूर ट्राय करें और हमें कमेंट करके जरूर बताएं हमारे ये डिजैन आपको कैसा लगा अब पसंद आए तो प्लीज लाइक जरूर करें हजार से ज्यादा हमारी वीडियो को शेयर करें अबार बताएं हमारी वीडियो करें झाल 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 झाल